तो इसलिए इससे भागना मत। आप एक बात समझ लो, टॉपर्स कुछ चीज अलग नहीं करते, वो उस चीज को करते हैं जिसको करने में हमें कष्ट आता है। हमें ऐसा आलस आता है ना कुछ चीजों को करने में कि यार एनालाइज कौन करेगा यार बैठ के, यार पेपर को भैया कौन एनालाइज करेगा, भैया कौन बैठ के एक्टिविटीज सारी करेगा, खाली एक बार वन शॉट देख के चले जाता हूं ना, खाली एक बार वन शॉट देख के चली जाती हूं ना, बाकी पूरी भीड़ वही तो करके जा रही है, तभी तो बच्चे अस्सी परसेंट पे बैठे हैं। आपको अगर मार्केट से ऊपर जाना है, आपको अगर पूरी भीड़ से अलग जाना है, तो आपको कुछ चीज अलग करनी पड़ेगी, वो सारी चीजें करनी पड़ेगी जिसको करने में बाकियों को कष्ट आता है। तो बाकी जो अस्सी परसेंट वाली जनता है वो साइड में हो गई, आपने कुछ चीजें ऐसी करी जिसमें कष्ट आता है, तो आप क्या हो गए, उस पांच परसेंट में, उस दो परसेंट में आके बैठ गए। टेंथ मतलब Hello everyone, this is Shobhit Nirwan. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी क्लास टेंथ की साइंस की एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी के बारे में, एक प्रॉपर रोड मैप आज की इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। आपका चाहे यार आधा सिलेबस हो रखा हो आपको कंप्लीट करना है, आपका पूरा सिलेबस हो रखा हो आपको इफेक्टिव रिवीजन करनी है, जिससे कि वो जो स्कोर आप दिमाग में लेके बैठे हो ना, मैं होप कर रहा हूं आप छोटा स्कोर नहीं लेके बैठे दिमाग में, अभी भी बहुत टाइम है। वो जो 95%, 98% का हम सपना लेके बैठे हैं ना, आज के दिन से भी अगर आप पढ़ना शुरू करोगे ना, तब भी उतने नंबर फोड़ के आ सकते हो। उस कॉन्फिडेंस के साथ आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं। हर एक ट्रिक, हर एक स्ट्रेटेजी, हर एक टिप्स आपके सामने मैं लाके रख दूंगा, जिससे कि टॉपर्स पढ़ते हैं। मैं हर साल एक लाइन बोलता हूँ यार बच्चों को, चार साल हो चुके हैं मेरे को ऑनलाइन एजुकेशन में, लाखों बच्चे मैंने देखे हैं, ऐसे ऐसे बच्चे देखे हैं जो साठ साठ सत्तर सत्तर परसेंट पे बैठे थे प्री बोर्ड में, हाफ ईयरली में, वो बच्चे नाइन्टी फाइव परसेंट लेके आए हैं। लाइन एक अपने दिमाग में ये रखनी है, चाहे मेरा सिलेबस कितना ही हो रखा हो, कम सिलेबस में जो बच्चा फोड़ के आता है ना उसे लेजेंड कहते हैं, और आप सभी एक लेजेंड हो। वो सारी तरीके, वो सारी स्ट्रेटेजी आपके सामने लाके रख दूंगा, जिससे कि बच्चे ना कम टाइम में मैक्सिमम आउटपुट लेके आते हैं। मैं आपको ये नहीं बोलूंगा ये बुक भी कर लो, ये बुक भी कर लो, वो बुक भी कर लो, वो नहीं। लिमिटेड रिसोर्सेज से कैसे, लिमिटेड टाइम में कैसे आप पूरा सिलेबस कंप्लीट करके अच्छे से रिवीजन करके सारे के सारे क्वेश्चंस पेपर में आके सॉल्व कर सकते हो, वो स्ट्रेटेजी आज इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। दिल थाम के ध्यान से, पूरी कंसंट्रेशन के साथ शुरू के लेके एंड तक पूरी वीडियो देखनी है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? शुरुआत करते हैं, श्री गणेश करते हैं आज की वीडियो का। सारे पॉइंट्स को मैं डिस्कस करूंगा, पॉइंट बाय पॉइंट हम चलेंगे। सबसे पहली चीज है कि भैया मेरा यार कुछ सिलेबस बचा है अभी, या फिर मेरा मान लो भैया सिलेबस शुरू ही नहीं हुआ है, अभी मेरे को जाके होश आया कि यार मेरे को अच्छे नंबर लेके आने, अभी मेरे अंदर मोटिवेशन आई है, कैसे मैं अपना बचा हुआ सिलेबस या पूरा सिलेबस कंप्लीट कर सकता हूं। सिलेबस कंप्लीट करने के लिए जो ट्रेडिशनल वे चले आ रहे हैं, जो हर एक बंदा आपको यूट्यूब पे बताएगा कि भाई क्या करो, सबसे पहला काम आपका होगा कि आप सबसे पहले एनसीईआरटी उठा लो, एनसीईआरटी उठाने के बाद एनसीईआरटी की अच्छे से रीडिंग मारो, एनसीईआरटी की रीडिंग मारने के बाद उसका अच्छे से नोट्स बनाओ, नोट्स बनाने के बाद आप उसके जो एक्सरसाइज के क्वेश्चंस है वो कर लो, एक्सरसाइज के क्वेश्चंस के बाद आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की एक बुक ले लेना, वो कर लेना, फिर उसके बाद आप इसके जो सैंपल पेपर्स वगैरह आते हैं, क्वेश्चन बैंक्स वगैरह आते हैं, वो कर लेना, इसके बाद कुछ कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस कर लेना, आपका सिलेबस हो जाएगा। इतना टाइम है हमारे पास, हम एक चैप्टर पे इतना टाइम दें, नहीं है।
तो स्मार्ट स्ट्रेटेजी क्या है? ये सब हमें ना करना पड़े, ये सब हमें ना करना पड़े। एक स्मार्ट बच्चा क्या करेगा? स्मार्ट बच्चा ये करेगा कि भाई अभी टाइम कम है, अभी टाइम कम है, कहीं से मैं कम टाइम में सब चीज कर पाऊं। तो सबसे पहली चीज जो आपको करनी है, सबसे पहली चीज जो आपको करनी है, देखो कौन-कौन से चैप्टर आपके बच्चे हैं, उन चैप्टर्स में से कौन-कौन से ऐसे चैप्टर हैं जो हाई वेटेज के होते हैं। हाई वेटेज मतलब आपको पता है यार, नाम तो हमने एटलीस्ट सभी हर एक चैप्टर के सुने ही हैं। हाई वेटेज वाले चैप्टर कौन से हैं कि भाई Electricity एक हाई वेटेज लेके चलता है हमारा, surface area volume high weightage लेके चलता है, ट्रिग्नोमेट्री हाई वेटेज लेके चलता है। ये मैंने मैथ्स के एग्जांपल दे दिए साइंस के वीडियो में, बट आप फील समझ गए होंगे। तो आपको सबसे पहले ये देखना है कि आपके जो रिमेनिंग चैप्टर्स हैं, आपके जो रिमेनिंग चैप्टर्स हैं, उन रिमेनिंग चैप्टर्स में से कौन से ऐसे हैं जो हाई वेटेज वाले हैं। तो हाई वेटेज वाले जो चैप्टर्स हैं आपके, उन हाई वेटेज वाले चैप्टर्स को आपको क्या करना है, सबसे पहले कंप्लीट करना है। कैसे कंप्लीट करोगे? फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट स्टेप कोई भी एक वन शॉट देख लो। यूट्यूब पे यार भरे हुए हैं वन शॉट लेक्चर्स लोगों के, आप वो देखो जिससे आपको समझ में आता है। आप किसी के सगे नहीं बैठे हो कि मैं तो इस भैया से पढ़ता हूं, मैं तो इस सर से पढ़ता हूं, उसी से पढ़ूँगा, चाहे ना समझ में आए। अरे नहीं समझ में आ रहा तो दूसरे से पढ़ो। आपको ये होना चाहिए कि हर एक कॉन्सेप्ट मेरे दिमाग में बैठे। कई बार क्या होगा, आप कोई वीडियो देख रहे होगे, आपको कोई एक छोटी सी चीज नहीं समझ में आएगी तो आप पैनिक होने लग जाओगे, अरे कोई बात नहीं यार, और बहुत है लोग मार्केट में, दूसरे से देख लेंगे वाला टॉपिक और बाकी का वापस से इससे पढ़ लेंगे। तो इसलिए आपका सबसे पहला काम है वन शॉट देखो, जिस भी टीचर की अच्छी लग रही है, जिस भी चैप्टर का जिस टीचर का अच्छा है, जाके उसका देख लो। ठीक है, आप दस मिनट देखोगे, पंद्रह मिनट देखोगे, आपको पता चल जाएगा, फील आ जाएगी कि हाँ यार मेरे को समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है। टीचर हर एक अच्छे हैं, आपकी किससे ट्यूनिंग बैठी है, आपके लिए वो बेस्ट है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो ये होगा आपका सबसे पहली चीज कि आपको एक वन शॉट वीडियो देख लेनी है। वन शॉट वीडियो देखने के बाद आपका काम क्या रहेगा कि आपको जो नोट्स मैंने दे रखे हैं, जो कि इफेक्टिव नोट्स हैं, भैया ये इफेक्टिव नोट्स का मतलब क्या है? इफेक्टिव नोट्स का मतलब नोट्स तो भैया बहुत लोगों ने दे रखे हैं यूट्यूब पे भरे हुए हैं। सबसे पहले हम लेके आए थे पूरे यूट्यूब में क्लास टेंथ में सबसे पहले नोट्स हमने लाए थे, और हम हर साल ऐसे एडिशंस करते रहते हैं उस नोट्स में, क्योंकि बाकी लोग क्या करते हैं पिछले साल वाला कॉपी करके हमारा दे देते हैं। हम क्या करते हैं हर साल नई चीज ऐड करते रहते हैं, तो वो नोट्स वापस से इफेक्टिव नोट्स बन जाते हैं। क्या है भैया ये इफेक्टिव नोट्स? इफेक्टिव नोट्स का मतलब ये होता है कि इसके बाद आपको वापस से एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत ना पड़े, आपको इसके बाद एक्सरसाइज सॉल्व करने की जो एग्जाम्पल्स वगैरह होते हैं वो सॉल्व करने की कोशिश ना पड़े, टाइम ना लगाना पड़े, और आपके जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो सारे इसमें कंप्लीट हो जाएँ, सब के सब चीज इस नोट्स में हो जाएँ, उससे हम कहते हैं इफेक्टिव नोट्स। मेन चीज है कि एनसीईआरटी आपको वापस ना पढ़नी पड़े, एनसीईआरटी का हर एक कॉन्सेप्ट आसान भाषा में उन नोट्स में लिखा हो, वो होते हैं इफेक्टिव नोट्स। तो आपका काम क्या रहेगा, आपने एक वन शॉट वीडियो देखी, उससे क्या हुआ, आपको चैप्टर के बारे में सब चीज पता चल गई, आपको पूरी रामकथा पता चल गई कि अच्छा यार इस चैप्टर में ये ये चीज होनी है, ये ये चीज पढ़नी है। अब आपको उसको याद करना है, एक बार पढ़ लिया उससे याद तो नहीं होगा, याद करने के लिए क्या चाहिए हमें, अपने नोट्स चाहिए। तो आपने क्या करा, जो मैंने नोट्स दे रखे हैं, आपको नीचे लिंक दे रखा है मैंने, इस तरह से आपको सारे लिंक मिल जाएँगे। ड्राइव के लिंक है, डायरेक्ट ड्राइव पे जाना है, ड्राइव पे जाने के बाद इस तरह से आपको नोट्स मिलेंगे। यहाँ पे लिखा है ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री, आपको लगेगा आपके लिए नहीं है, आप ही के लिए है, क्योंकि पिछले साल वाला सिलेबस इस साल वाला सिलेबस सेम ही है, सेम रिडक्शन था।
तो आप ही के लिए ये नोट्स आप जाओगे देखोगे हर एक डेफिनेशन को आपका एक पूरे सीरीज में, एक पूरे फॉर्मेट में डाल रखा है। ये वो डेफिनेशन है जिसको आप एग्जाम में लिख के आओगे, आपका कोई नंबर नहीं काटेगा। इतनी आसान भाषा में, इतनी आसान तरीके से मैंने लिख रखी है और हर पॉइंट कवर कर रखा है जो एनसीईआरटी में है। वो सारी डेफिनेशंस आप पढ़ोगे, बीच बीच में मैंने सवाल डाल रखे हैं जो आपके एनसीईआरटी के इंटेक्स्ट के सवाल हैं, उनको मैंने लल्लू प्रॉब्लम के नाम से डाल रखा है। लल्लू प्रॉब्लम मतलब चिल ब्रो, ज्यादा मुश्किल प्रॉब्लम नहीं, आसानी से। तो हम अपने माइंडसेट के साथ खेल रहे हैं। हम कहीं से देख लें कि कोई क्वेश्चन बहुत मुश्किल है तो हम पहले ही डर गए, शायद हमसे अगर वो क्वेश्चन हो भी रहा था जब भी नहीं होगा, पर दिमाग में बैठ जाए कि यार लल्लू प्रॉब्लम हो जाएगी तो हर प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसलिए हर सवाल को देखते ही बोलो आसान है, हो जाएगा। ये टॉपर्स की बहुत बड़ी क्वालिटी होती है। तो इसलिए मैंने इस चीज को इसमें इंटीग्रेट करा है। सारे क्वेश्चंस आप देखोगे इसमें मैंने स्टेप बाय स्टेप समझा रखे हैं, है ना। के क्यूब भी मतलब कुछ काम की बात, कुछ इंपॉर्टेंट चीज है तो यहाँ पे आप देखोगे बीच बीच में एनसीईआरटी की एक्टिविटीज मैंने इसी में इंटीग्रेट कर रखी हैं। और ये नहीं है एनसीईआरटी की एक्टिविटी, इसमें तो किसी को समझ नहीं आता, ना आपको आएगा ना मेरे को आएगा। इसको मैंने आसान भाषा में कर रखा है, आसान भाषा में इसको मैंने समझा रखा है। उससे रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चंस हैं वो मैंने इसमें डाल रखे हैं। तो आपको हर एक चीज जो है वो इन नोट्स में मिल जाएगी। इससे बेहतरीन नोट्स मैं दावे के साथ कह सकता हूं, डंके की चोट पे कह सकता हूं, आपको कोई अच्छा लाके दे दे फ्री में नहीं देगा, क्योंकि इसमें इतनी ज्यादा रिसर्च लगी है, इतनी ज्यादा मेहनत लगी है। पिछले तीन चार साल से आपके लाखों सीनियर्स, हजारों नहीं लाखों सीनियर्स इसको यूज कर सके कर चुके हैं और अच्छे नंबर लेके आ चुके हैं। आप चैनल पे जाना, रैंक टू हमारे चैनल से आई हुई है। ऐसे ऐसे बच्चे जो 99% से ऊपर लेके आए हैं वो सारे हमारे चैनल से आए हुए हैं। क्यों? क्योंकि ये सारी चीजें उन्होंने पढ़ी थी, उनको ये सारी चीजें मैंने मैंने उनको यही बताया था कि यार देखो अपने पास इतना टाइम नहीं है कि हम इतनी सारी चीजें करेंगे, हम बैठ के एनसीईआरटी भी पढ़ेंगे, हम इतने इतना टाइम होता तो हम शुरू से ही पढ़ लेते। अभी क्या है, कम टाइम में अच्छा स्कोर करके आना है। तो कम टाइम में अच्छा स्कोर करने के आने के लिए हमारा काम होगा कि हम इफेक्टिव नोट्स पढ़ेंगे। तो आपने क्या करा, आपने क्या करा, आपने क्या करा, इन नोट्स में, इन नोट्स में आपकी थ्योरी यहीं कंप्लीट हो गई, तो आपको ये करने की जरूरत नहीं पड़ी। एनसीईआरटी मैंने कवर कर दी, ये आपकी यहाँ पे स्किप हो गई। एक्टिविटीज मैंने कवर कर दी, वो यहाँ पे स्किप हो गई। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मैंने यहाँ पे कवर कर दिए, तो वो भी स्किप हो गई। तो आप ये देख सकते हो कि इन नोट्स में लास्ट में आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हैं। नीचे जाओगे देखो, और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो है ना ईयर वाइज डाल रखे हैं। देखो एक मार्क्स में दस में, आठ में, नौ में, सात में कौन कौन से क्वेश्चंस आए थे। फिर उसके बाद आपके एक मार्क्स के बाद यहाँ पे लिखा है दो मार्क्स में कौन कौन से आए थे, विद सॉल्यूशंस आपको हर एक क्वेश्चन इसमें इंटीग्रेट कर रखा है। तो आपका काम क्या हुआ, आपने वन शॉट वीडियो देखी, जिस भी चैप्टर का आपका बचा है वन शॉट वीडियो देखी, आपने उस नोट्स को उठाया, नोट्स को उठाने के बाद प्रिंट आउट करा, ये आगे पीछे प्रिंट आउट करवा लेना, पतले बनेंगे। प्रिंट आउट करवाने के बाद आपने उसको रीड करा, ठीक है। कुछ चीजें आपको ऐसी लग रही हैं कि यार उस वन शॉट वीडियो में और पढ़ाई थी, ऊपर लिख लो, पेन से छत पे लिख लो, खाली पड़ी है यहाँ पे जगह, जहां जहां खाली पड़ी है जगह वहां पे ऊपर नीचे लिख लो। तो आपने क्या करा, इन नोट्स को आपने अपने लिए पर्सनलाइज्ड इफेक्टिव नोट्स बना लिए।
इसको एक एक चीज आपने याद करी। ये नोट्स अगर आपके टिप्स पे होंगे ना, आपका कोई सवाल नहीं अटकने वाला, कोई सवाल नहीं अटकने वाला, क्योंकि हर एक चीज जो है वो इसमें से आनी है, क्योंकि इसमें एनसीईआरटी लगी हुई है, एनसीईआरटी की भाषा में समझ में नहीं आती तो इसको पढ़ लेंगे। अरे क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो हमने क्या करा, हमने नोट्स डाउनलोड करे, सिलेबस हमारा वहां से कंप्लीट हो गया, थ्योरी एनसीईआरटी हमने उसमें डाल दी है, तो रीडिंग करने की हमें जरूरत ही नहीं पड़ी। फिर उसके बाद एक्टिविटीज मैंने उसमें इंटीग्रेट कर दी है। एक्टिविटीज अगर आपको अलग से लेनी है, कुछ चैप्टर्स में मैंने इंटीग्रेट कर दिया, बट अगर आपको अलग से चाहिए तो ये देखो एक्टिविटी बुकलेट बना रखी है। यहां से किसी को समझ नहीं आता, ये एनसीईआरटी की गंदी सी भाषा किसी को समझ नहीं आती, इसको मैंने आसान भाषा में कर दिया, तो आपको अब हर चीज समझ में आ जाएगी। अरे समझ में आई मेरी बात? तो देखो हर एक, हर एक, आप हर एक चैप्टर की बात कर लो, कोई भी चैप्टर आप नाम लोगे, हर चैप्टर की जितनी भी इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज है, कुछ तो ऐसी एक्टिविटीज है यार जो आती नहीं है तो वो तो हमने नहीं डाली, फालतू टाइम वेस्ट क्यों करें। जो जो एक्टिविटीज इसमें से डायरेक्ट उठ के आई है एग्जाम में, पता है आपको, इनमें जो सवाल हमने डाल रखे हैं ना, इन सवालों में से डायरेक्ट, इन सवालों में से डायरेक्ट उठ के आपके एग्जाम में आए हुए हैं पिछले साल। तो ये जो बुकलेट है ये इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फ्री में आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे आपको लिंक मिलेगा सारे नोट्स का और सारी एक्टिविटी बुकलेट का। तो आप देख रहे हो इसमें से, इसमें से हमने मैक्सिमम चीज कवर कर ली, इसमें से हमने मैक्सिमम चीज कवर कर ली। तो आपने थ्योरी कंप्लीट कर ली, आपने एनसीआर जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है वो पढ़ लिए। अब इसके बाद आपका काम क्या रहेगा, अब इसके बाद आपसे एक काम ये रहेगा कि आप एनसीईआरटी को एक बार उठाना, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो तो मैंने नोट्स में डाल दिए हैं, बट आप बस एक बार क्या करना, जितने भी एग्जाम्पल्स हैं, एग्जाम्पल्स मतलब वो जो इंटेक्स्ट क्वेश्चंस होते हैं बीच बीच में, वो इंटेक्स्ट वाले क्वेश्चंस और, और आपके जो एनसीईआरटी के बैक एक्सरसाइज वाले क्वेश्चंस होते हैं, बैक एक्सरसाइज वाले क्वेश्चंस, वो दोनों क्वेश्चंस आपको कर लेने हैं। इससे क्या होगा, इससे क्या होगा कि आपकी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस होगी, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपकी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस होगी। क्वेश्चंस की आप जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आपको समझ में आएगा कि यार सवाल किस तरह से पूछे जाते हैं। एनसीईआरटी का डायरेक्ट उठ के सवाल आ जाता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का डायरेक्ट उठ के सवाल आ जाता है, तो क्वेश्चंस आपकी इस तरह से प्रैक्टिस हो जाएगी। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अब बात आती है, अब बात आती है जो मेन है वो है रिवीजन। हमारे मास्टर ये कहा करते थे कि एक बच्चा चाहे पूरे साल में कितना ही पढ़ ले, आखिरी में जो बच्चा ढंग से रिवीजन करके चला जाएगा वो बच्चा बाजी मार ले जाएगा। तो आपको हर एक थ्योरी को करने के बाद, हर एक चैप्टर को करने के बाद अच्छे से रिवीजन करनी है। रिवीजन करने का वापस से ट्रेडिशनल तरीका क्या होगा, ट्रेडिशनल तरीका होगा कि आपने क्या करा, नोट्स उठाए, नोट्स उठा के आपने उसकी रीडिंग करनी शुरू कर दी और आपने कहा कि हाँ यार मैं अब रिवीजन कर रहा हूं। ये जो रिवीजन का तरीका होता है, ये जो रिवीजन का तरीका होता है, ये सबसे बेकार तरीका है। ऐसे रिवीजन नहीं करनी होती, इसे कहते हैं वापस से रीड करना। वापस से रीड करने में रिवीजन नहीं होती है। रिवीजन करने का जो बेस्ट तरीका है वो ये है कि आप क्या उठाओ, सैंपल क्वेश्चन पेपर उठा लो। सैंपल क्वेश्चन पेपर मार्केट में हजारों भरे हुए हैं, मेरी जो पर्सनल फेवरेट है, मैंने यहाँ पे सारे के सारे जितने भी सैंपल पेपर आते हैं ना, हर साल मेरा ये काम होता है कि जब भी सैंपल पेपर लॉन्च होते हैं ना आपके मार्केट में, मैं जाके ले आता हूँ, मैं देखता हूँ किसके अच्छे हैं। पिछले साल मेरे को ओसवाल बुक्स के अच्छे लगे थे, इस साल मैंने वापस से अच्छे से एग्जामिन करा, मेरे को वापस से ओसवाल बुक्स के काफी अच्छे लगे। उन्होंने एक चीज जो मेरे को सबसे प्यारी लगी वो ये थी कि शुरू में कुछ सैंपल पेपर में टॉपर्स के आंसर शीट डाल रखी है, टॉपर से खुद लिखवा के उन्होंने वो डाल रखा है, तो आपको क्या पता चलेगा कि यार अच्छा वो क्या कैसे लिखते थे। आप देखो कि टॉपर्स की हैंडराइटिंग इतनी भी कुछ खास नहीं होती जब भी उनके नंबर आ जाते हैं। क्यों? क्योंकि सारे के सारे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है वो इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स वो इसमें इंक्लूड करते हैं। समझ में आ रही है मेरी बात? तो वो आपको वहां से सैंपल पेपर से देखने को मिलेंगे। तो आपका काम क्या रहेगा, आपने सैंपल पेपर खरीद लिया, I guess आपने अभी तक खरीद लिए होंगे, नहीं खरीदे तो जाके मेरी जान खरीद लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरी पर्सनल फेवरेट ओसवाल है, आप जाके एग्जाम साइड में यार आप जाओगे, भरे पड़े हैं हर स्टेशनरी पे, आप ओसवाल नाम ले दो वहां पे मिल जाएंगे, तो वहां पे जाके आप ले सकते हो। अगर आपको कुछ डिस्काउंट वगैरह चाहिए होता है तो शायद अमेजोन वगैरह पे मिल जाता है, मेरे को इतना नहीं आइडिया है, मैं लिंक ढूंढ के आपको दे दूंगा। अगर वहां पे सस्ती मिल रही है तो वहां से ले लो, आपको आसपास से सस्ती मिल रही है, आपकी दुकान के भैया भैया हैं जो पाँच दस रुपए का या सौ रुपए का ऑफ दे देते हैं, वहां से ले लो। लेके उसको अच्छे से करना है। कैसे करना है उसको आपको करना है रिवीजन के लिए यूज। कैसे रिवीजन करूंगा भैया मैं? देखो आपका चैप्टर्स कंप्लीट हो गए हैं, आपकी थ्योरी कंप्लीट हो गई है, अब आपका काम क्या है कि आपने एक सैंपल पेपर उठाया, आपने एक सैंपल पेपर उठाया, उस सैंपल पेपर को उठाने के बाद आपने उसको तीन से लेके साढ़े तीन घंटे में कंप्लीट करने की कोशिश करी। क्यों भैया साढ़े तीन क्यों? शुरुआत है ना यार, अभी पहले तीन साढ़े तीन करेंगे, फिर उसको तीन पे लाएंगे, फिर ढाई पे लाएंगे, फिर दो पंद्रह पे लाएंगे, इस तरह से हम टाइम कम करते रहेंगे। तो आपका काम क्या होगा, आपने एक सैंपल पेपर उठाया, उसको तीन साढ़े तीन घंटे में सॉल्व करा, तीन साढ़े तीन घंटे में सॉल्व करने के बाद आपने उसको एनालाइज करा। एनालाइज का मतलब क्या होता है भैया? एनालाइज का मतलब ये होता है, बहुत कठिन स्टेप है, पांच परसेंट बच्चे भी नहीं करेंगे और वही पांच परसेंट बच्चे होते हैं जो अच्छे नंबर लेके आते हैं। तो इसलिए इससे भागना मत। आप एक बात समझ लो, टॉपर्स कुछ चीज अलग नहीं करते, वो उस चीज को करते हैं जिसको करने में हमें कष्ट आता है। हमें ऐसा आलस आता है ना कुछ चीजों को करने में कि यार एनालाइज कौन करेगा यार बैठ के, यार पेपर को भैया कौन एनालाइज करेगा, भैया कौन बैठ के एक्टिविटीज सारी करेगा, खाली एक बार वन शॉट देख के चले जाता हूं ना, खाली एक बार वन शॉट देख के चली जाती हूं ना, बाकी पूरी भीड़ वही तो करके जा रही है, तभी तो बच्चे अस्सी परसेंट पे बैठे हैं। आपको अगर मार्केट से ऊपर जाना है, आपको अगर पूरी भीड़ से अलग जाना है, तो आपको कुछ चीज अलग करनी पड़ेगी, वो सारी चीजें करनी पड़ेगी जिसको करने में बाकियों को कष्ट आता है। तो बाकी जो अस्सी परसेंट वाली जनता है वो साइड में हो गई, आपने कुछ चीजें ऐसी करी जिसमें कष्ट आता है, तो आप क्या हो गए, उस पांच परसेंट में, उस दो परसेंट में आके बैठ गए। तो वो चीजें करनी पड़ेंगी, ये आपको जो चीजें दिख रही हैं मुश्किल चीजें करनी पड़ेंगी। तो आपने क्या करा, एक सैंपल पेपर उठाया, सैंपल पेपर उठाने के बाद उसको आपने टाइम लिमिट के साथ करा और उसको एनालाइज करा। एनालाइज का मतलब वो वाले क्वेश्चंस जो आपसे नहीं हो पाए, वो वाले क्वेश्चन जो आपसे नहीं हो पाए, नहीं होने का कोई भी कारण हो सकता है, कैलकुलेशन मिस्टेक हो गया, याद नहीं रहा, नहीं हो पाया, बिल्कुल ही छोड़ दिया। उन सारे क्वेश्चंस को, उन सारे क्वेश्चंस को देखो किस टॉपिक में से आए हैं, और वापस से अपने नोट्स उठाओ, वापस से अपने नोट्स उठाओ और उन नोट्स से अब सिर्फ उस टॉपिक को रिवाइज कर लो। ये जो आपका टॉपिक है ना, इस टॉपिक को रिवाइज कर लो। तो आपको पूरे के पूरे नोट्स वापस नहीं रिवाइज करने, आपको सैंपल पेपर करना है, जो टॉपिक आपसे नहीं हुआ उसको रिवाइज करना है, फिर वापस से अटेम्प्ट करना है। पहला सैंपल पेपर। अब आता है अपना दूसरा सैंपल क्वेश्चन पेपर का टाइम। दूसरा सैंपल क्वेश्चन पेपर तीन घंटे पंद्रह मिनट में कंप्लीट करने की कोशिश करो। तीन घंटे पंद्रह मिनट में करने के बाद वापस से आपने एनालाइज करा, एनालाइज करके आपने देखा कौन से टॉपिक आपसे नहीं हुए, उन टॉपिक को उठाया, रिवाइज करा और वापस से अटेम्प्ट करा उस क्वेश्चंस को जो आपसे नहीं हुए थे। फिर इसके बाद आता है आपका थर्ड सैंपल क्वेश्चन पेपर का time. Third sample question paper को उठाया आपने, तीन घंटे में करने की कोशिश करी, तीन घंटे में कोशिश करी, जितने क्वेश्चन नहीं हुए उसका टॉपिक उठाया, वापस से रिवाइज करा। तो आपने क्या करा, जो आपको नहीं आते थे सिर्फ आपने उसको रिवाइज कर लिया, जो आते थे उसके सवाल तो आप कर ही रहे हो ना। इसे कहते हैं इफेक्टिव रिवीजन, इसे कहते हैं स्मार्ट रिवीजन। आपको ऐसे करना है, एक सैंपल पेपर, दो सैंपल पेपर, तीन सैंपल पेपर, चार सैंपल पेपर, पांच सैंपल पेपर, छह सैंपल पेपर, एक बुक खत्म हो गई, दूसरी ले आओ मार्केट से। जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे, मैंने बोला ना, जो आखिरी में अच्छे से रिवीजन कर लेगा वो बंदा स्कोर लेके आ जाएगा। तो आपको रिवीजन में ना बिल्कुल कमी नहीं छोड़नी है। मेरे को पता है सर्दी हो रही है भाई साहब, मन नहीं करता पढ़ने का, बैठना चाहिए टेबल पे ही, जाके बेड पे मत लेट जाना कि बेड पे लेटा हुआ हूं और उसमें साथ में पढ़ रहा हूं, कब नींद कन्वर्ट हो जाएगी नहीं पता चलेगा। तो कोशिश करना आप बैठ के चेयर टेबल पे बैठ के पढ़ रहे हो। भैया चेयर टेबल पे ठंड लगती है, जुराबे पहन लो, एक पहननी है, दो पहननी है, तीन पहननी है, दस पहन लो, पर बैठ के उसी पे पढ़ना है। कंबल ओढ़ना है, चेयर पे ओढ़ के बैठ जाओ, पर बेड पे नहीं जाना। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? इस तरह से हमें क्या करना है, अपना रिवीजन कंप्लीट करना है। तो आप इस तरह से रिवीजन कर लोगे। रिवीजन के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपको अच्छे से सैंपल क्वेश्चंस पेपर करने हैं। सैंपल क्वेश्चन पेपर्स आपने अगर ले रखे हैं बहुत बढ़िया, नहीं ले रखे आंख बंद के आप ओसवाल के जाके ले सकते हो, ओसवाल बुक्स बेस्ट है, ठीक है, बिल्कुल ऑनेस्ट ओपिनियन। अब बात करते हैं हम न्यूमेरिकल्स की। भैया न्यूमेरिकल्स अटक जाते हैं, भैया फिजिक्स के इतने सारे न्यूमेरिकल्स है, कैसे करेंगे? ट्रेडिशनल वे क्या है कि न्यूमेरिकल उठा के आपने प्रैक्टिस कर लिए, आपने उठाया एक दिन उठा के उसको प्रैक्टिस कर रहे हो, एक दिन प्रैक्टिस से कुछ नहीं होने वाला, एक दिन प्रैक्टिस से कुछ नहीं होने वाला। आप ये कोशिश करो दिन के पांच न्यूमेरिकल उठाओ, कोई भी रैंडम, चाहे एनसीईआरटी से उठा लेना, चाहे ओसवाल से उठा लेना, चाहे कोई आपने एडिशनल बुक ले रखी है वहां से उठा लेना। रैंडम जो भी फिजिक्स के आपके दो तीन चैप्टर आ रहे हैं, उन दो तीन चैप्टर के उठा के आपने क्या करे, रैंडम पांच सवाल उठाए, उन पांच सवाल को उठा के करा पहले दिन, जहां अटके रिवीजन करा, वापस अटेम्प्ट करा। अगले दिन कोई और रैंडम पांच सवाल उठाए इनसे अलग, तीसरे दिन वापस रैंडम पांच सवाल उठाए। या ऐसा कर सकते हो, एक दिन एनसीईआरटी के पांच उठा लिए, अगले दिन मैंने ओसवाल के पांच उठा लिए, अगले दिन मैंने एक रिफ्रेशर बुक को ले रखी है उसके बाद उठा लिए, फिर वापस गए एक दिन गूगल से पांच उठा लिए, एक दिन चैट जीपीटी पे बोल दिया कि पांच क्वेश्चन दे दे। दिमाग लगाओ ना, चैट जीपीटी टाइम पास के लिए कोई बनाया हुआ है, इसी चीजों के लिए बनाया हुआ है, तो ऐसे दिमाग लगाओ। तो इस तरह से हमने क्या करा, पांच पांच क्वेश्चंस रैंडमली उठाए। रैंडमली आप उठाओगे तो आपको पता चलेगा कहां कहां पे आप वीक हो। सिर्फ उन वीक वाले टॉपिक्स को आप उठा के एक बार रिवाइज कर लेना और वापस से उस तरह के क्वेश्चन तीन चार कर लेना।
समझ में आ गई मेरी बात? इस तरह से आपका पूरा का पूरा साइंस का जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो सकता है। इससे बाहर आपको कुछ नहीं करना है। तीन चीजें बताई हैं, कुछ बड़ी चीज नहीं बताई, वीडियो बड़ी बन सकती है बट उसको एक्सप्लेन करा गया है। पहला, ये मैक्सिमम चीजें तो नोट से कंप्लीट हो जाएंगी, डाउनलोड करो, प्रिंट करवाओ, कर लो। दूसरी चीज, आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, यहां से करो। तीसरी चीज, रिवीजन करनी है, एक सैंपल पेपर उठाओ, तीन घंटे की लिमिट में बैठो, उसको पूरा कंप्लीट करो। ये तीन चीजें हैं आपके साइंस के लिए। बस इन तीन चीजों को कर लोगे ना, इसके बाहर कुछ नहीं आने वाला, कुछ नहीं आने वाला, कुछ भी नहीं आने वाला। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ये तीन चीजें कर लोगे, आपकी साइंस बहुत अच्छे से संवर जाएगी। कुछ चीजें मुश्किल लगती हैं तो उसका थ्योरी वापस से रीड करो, वन शॉट से नहीं समझ में आ रहा, थोड़ी सी एनसीईआरटी एक बार रीड कर लो, नोट्स को एक बार रीड कर लो, तो उसको चीजों को ना छोड़ना मत, क्योंकि आपका जो एग्जाम होता है ना, ये आपका जेई का एग्जाम नहीं है, आपका नीट का एग्जाम नहीं है जो बड़े बच्चे देते हैं, ये वैसे एग्जाम नहीं है कि कुछ क्वेश्चन छोड़ के आ जाएंगे। क्वेश्चन में लिखना सब में है, तो लिखना सब में उसके लिए क्या जरूरी होगा कि हर एक चीज की नॉलेज आपको हो, तो एटलीस्ट नॉलेज तो हर चीज की लिख के लेके आना, जिससे कि आप वहां पे एग्जाम में खाली मत छोड़ के आओ, भर दो पेपर अच्छे से। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? एग्जाम के प्रेजेंटेशन पे अगर कोई आपको वीडियो चाहिए कि भैया कैसे मैं वहां पे लिख के आऊँ, किससे लिख के आऊँ जिससे कि मेरे को अच्छे नंबर आए, तो उस प्रेजेंटेशन पे अगर आपको वीडियो चाहिए तो मेरे को कमेंट कर देना, मैं लेके आ जाऊंगा। ठीक है, आपकी साठ सत्तर परसेंट होता है आपने थ्योरी कितनी पढ़ी है, उल्टा बोल रहा हूं मैं, तीस चालीस परसेंट होता है जितनी आपने थ्योरी पढ़ी है, साठ परसेंट होता है किस तरह से आप प्रेजेंट करके आ रहे हो। आपने अगर प्रेजेंट बहुत अच्छे से कर दिया, तो मैं बोल रहा हूं ना आपको, कम पढ़कर भी जो अच्छे से फोड़ के आए, तो अच्छे से फोड़ के आना किसे कहते हैं, जो अच्छे से प्रेजेंट करके आए। कम पढ़कर भी जो अच्छे से प्रेजेंट करके आए और नंबर ले जाओ, उसे अच्छे असली लेजेंड कहते हैं, और आप सभी एक लेजेंड हो। शुरुआत करते हैं, मतलब एंड करते हैं आज की वीडियो का। आई होप आपको सब चीज़ समझ में आई गई होंगी। मेरे से कुछ और चीज़ चाहिए होंगी नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना। इस सब के लिंक जो हैं, जो आपके नोट्स वगैरह हैं, क्वेश्चन और आपका जो एक्टिविटी बुकलेट है और जो सैंपल पेपर है, वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए वही पढ़ना है, फोड़ना है, कहर मचा देना, आग लगा देनी है। Bye bye, take care, bye, all the best. भैया हैं आपके साथ चौबीस बटे सात, कुछ भी दिक्कत हो कमेंट करो, आपके लिए वीडियो आ जाएगी। बाय बाय, जाओ पढ़ लो, पढ़ लो, बाय।